कर दिल्ली की एक बहुत बड़ी मार्किट सुभाश नगर के बीचों बीच एक गाड़ी में सवार लोगों पर तीन लोग गोली बारी करके निकल जाते हैं वो मार्किट के बीचों बीच सड़क के बीच में जहां पर बहुत ट्राफिक आ जा रहा था ये तीन अनाइडेंटिफाइड लोग बंदूक लेकर आते हैं और उस गाड़ी में बैठे लोगों पर धुआधार फाइरिंग करते हैं वो धुआधार फाइरिंग करने के बाद मार्किट की भीड से आराम से फरार हो जाते हैं कोई उनके पीछे भी नहीं जाता आब आज उस घटना को 15-20 घंटे से जादा हो गए हैं लेकिन अभी भी दिल्ली पुलिस एक भी व्यक्ति को जो सड़क के बीचों बीच बाजार के बीचों बीच गोली चलाकर धुआधार गोलियां चलाकर चला जाता है उस पर कोई भी कारवाही नहीं है कोई भी आक्शन नहीं है ये दिल्ली की लॉइन ओर्डर की क्या हालत हो गई है कि एक मार्केट के बीचों बीच शाम के साड़े साथ बजे कोई भी क्रिमिनल ये सोचता है कि हम आकर गोलियां चलाकर किसी पर चले जाएंगे वहाँ से लेकिन हम पर कोई भी आक्शन नहीं होगा आज किसी में दिल्ली पुलिस का कोई डर क्यों नहीं है क्योंकि उन्हें पता है दिल्ली पुलिस तो बहुत व्यस्त है दिल्ली पुलिस की सारी फोर्स व्यस्त है भारतिय जंता पाटी के गुण्णों को बचाने के लिए आप पिछले कुछ दिनों से देखिए दिल्ली पुलिस ने इतनी फुर्ती दिखाई है जब उन्हें तिजिंदर बग्गा जी को गैर कानूनी रूप से बचाना था तब दिल्ली पुलिस की सारी फोर्स सड़क पर उतर जाती है तब दिल्ली पुलिस की सारी फोर्स गाड़ियों में बैट कर जेम्स बॉंड की तरह कुरुक शेत्र पहुँच जाती है भारतिय जनता पार्टी के गुंडों को बचाने के लिए लेकिन दिल्ली के लोगों के खिलाफ खुले आम क्राइम होते हैं लेकिन दिल्ली पुलिस दिल्ली के आम इंसान को सिक्यूरिटी नहीं दे पाती क्योंकि उन्हें भारतिय जनता पार्टी के गुंडों को बचाने के बाद समय बचे तब तो वो दिल्ली के आम लोगों की सुरक्षा करें और जो कल का वाकिया हुआ है ये को ये एक इकलोता वाकिया नहीं है आप पिछले दस दिन के अख़बार उठाके देखिए तो समझ में आ जाता है कि दिल्ली के लॉइन ओर्डर की क्या स्थिती है अभी 6 मई को ही नरेला इलाके में एक 15 साल की लड़की के साथ गैंग रेप हुआ 27 एपरल को वसंद कुझ इलाके में एक 45 साल की महिला का मर्डर हो जाता है 24 एपरल को नरेला के इलाके में एक मजदूर की जली हुई बॉड़ी मिलती है 22 एपरल को एक महिला को अपने बच्चों के सामने चाकू मार के लगा के मार दिया जाता है 15 एपरल को एक महिला जो अपनी गुमशुदा बेटी को ढूंड रही थी उसका बलादकार हो जाता है 14 एपरल को एक 55 साल के आदमी की कमला मार्किट में खुले आम चाकू मार कर हत्या हो जाती है ये पिछले सिर्फ 15 दिन के न्यूस पेपर से मैं दिल्ली की क्राइम की घटनाएं पढ़के सुना रही हुई अगर आप डेटा देखने जाईएगा तो ये पता चलेगा कि पूरे देश में जो सारी मेट्रो सिटीज हैं उसमें सबसे जादा क्राइम के केसिस दिल्ली में रिपोर्ट होते हैं पूरे भारत में 19 मेट्रो सिटीज हैं लेकिन उन 19 मेट्रो सिटीज में से सारे जो रेप केसि आते हैं उसमें से 40% रेप के केस सिर्फ दिल्ली से आते हैं 25% मर्डर के केस सिर्फ दिल्ली से आते हैं यहां तक कि 2021 में साड़े पांच हजार से जादा हीनस क्राइम्स दिल्ली में रिपोर्ट हुए किसी भी मेट्रो सिटी से जादा यह है दिल्ली पुलिस का रिपोर्ट कार्ड तो एक तरफ दिल्ली के आम आदमी के पास कोई सुरक्षा विवस्था नहीं है दिल्ली के आम इंसान की साथ मर्डर होता है रेप होता है किडिनैपिंग होती है गोलिया चलती है चक्कू चलते है लेकिन भारतिय जंता पार्ट के गुंडों को बचाने के लिए दिल्ली पुलिस की सारी फोर्स सड़क पत उतर जाती है हर्याना तक चली जाती है तो इससे ये साफ हो जाता है कि आज जो दिल्ली का आम इंसान इस लॉइन ओर्डर की बिगड़ती हुई सिचुएशन से परिशान है उसका सिर्फ एक ही है और वो है दिल्ली पुलिस जो भारतिय जनता पार्टी के गुंडों को लफंगों को दंगईयों को जो प्रोटेक्शन देने में बिजी है जो बचाने में उनको व्यस्त है उसकी वज़ा से आज दिल्ली का आम इंसान परिशान है तैंक यू देखिए तेजंदर बग्गा जी को कोई रिलीफ नहीं मिला है तेजंदर बग्गा जी कोट गए थे जो उनके खिलाफ वारंट इसु हुआ है उस वारंट पे स्टे लेने के लिए पंजाब कुलिस के पंजाब पुलिस ने बहुत सपष्ट किया कि वो रात के बीचों वैसे भी तेजंदर बग्गा जी को हाई कोट के केस से पहले हाई कोट की अपियरंस से पहले गिरफतार करने वाले नहीं थे इसलिए इस मिड़नाइट खियरिंग का कोई भी मतलब नहीं था तो ये पंजाब की पुलिस में कहा है कि वो हाई कोट की अगली हियरिंग से पहल देखिए सिरसा जी अब जिस भातिय जंता पार्टी में शामिल हो गया अब वो तो है गुंडों की पार्टी वो है दंगईयों की पार्टी वो है लफंगों की पार्टी तो वो तो चाहते ही है कि हर जगा दंगे हो हर जगा लॉइन ओर्डर की सिचुएशन खराब हो अगर को माहौल बिगाडने की कोशिश करता है तो पंजाब पुलिस की जिम्मेदारी है कि तुरंट एक्षिन ले वरना कल को अगर पंजाब में दंगे हो जाते हैं सामुद अलगलग समुदायों के बीच में तनाव होता है हिंसा होती है तो कल आप ही लोग हमसे पूछेंगे कि अगर सोशल मीडिया पे कोई अलगलग समुदायों को भड़का रहा था तो पंजाब पुलिस मुखदर्शक बनके क्यों बैठी थी तो पंजाब पुलिस की जिम्मेदारी है कि अगर कोई भी साम्प्रदायक तनाव पैदा करने की कोशिश करे तो उस पर तुरंट आक्षिन ले भारतिय जंता पार्टी की हिमाचल प्रदेश में सरकार है भारतिय जंता पार्टी को शरमानी चाहिए कि उनकी सरकार होते हुए हिमाचल प्रदेश की विधान सभा पर कोई ऐसे खालिस्तान के जंडे लगा के जा सकता है किसी भी राज्य की विधान सभा इस देश की संप्रभुता का प्रतीक है किसी भी राज्य की विधान सभा को सिक्योरिटी देना उस राज्य की सरकार की जिम्मेदारी है और हमारा ये मानना है कि अगर हिमाचल प्रदेश की भारतिय जनता पार्टी की सरकार अपनी विधान को security नहीं दे पा रही है तो वो हिमाचल प्रदेश के आम लोगों को क्या security देखे लेकिन भारतिय जन्ता पार्टी की तो एक समस्या है उन्हें अपनी गुंडा गर्दी से फुरसत मिले उन्हें अपनी दंगईयों को बचाने से फुरसत मिले तब तो वो जाके विधान सभा क security के बारे में सोचेंगे नहीं दो वो जाके हिमाचल के आम लोगों की security के बारे में सोचेंगे लेकिन भारतिय जन्तापार्टी का एक ही agenda है अभी तो भारतिय जन्तापार्टी ऊपर से नीचे तक सिर्फ एक टेजंदर सिंगग्धा को बचाने में लगी हुई है जब आपकी पूरी पार्टी, आपकी केंदर सरकार, आपकी राज्य सरकारों का एक ही एजेंडा है कि गुंडों को कैसे बचाया जाए, लफंगों को कैसे बचाया जाए, दंगईयों को कैसे बचाया जाए तो इस देश की संप्रभुता का जो प्रतीक है उस राज्य की विधान सभाव उसका law and order और security maintain करना का आपको समय कहां से मिलेगा Thank you